दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है अपने ही YouTube channel the DM of villege पर। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे इंटर पास करने के बाद, कक्षा बारहवीं पास करने के बाद आप अपने बेटा को, बेटी को कौन सा कोर्स कराएं। जी हाँ, अगर आपके घर में कोई विद्यार्थी है या आप खुद एक विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। इंटर के बाद कौन सी पढ़ाई करें, आज की वीडियो में इसकी पूरी जानकारी आपको मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल का आइकन जरूर दबा दें ताकि आप देख सकें आने वाली कल की वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई भी विद्यार्थी है या आप खुद एक विद्यार्थी हैं तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखें। बहुत बड़ी एक समस्या पैदा हो जाती है जब कक्षा बारहवीं पास कर लेते हैं तो कंफ्यूजिंग होती है कि इंटर के बाद अब कौन सी पढ़ाई करें, क्या करें क्या ना करें, बहुत दिक्कत हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप इंटर पास कर चुके हैं या इंटर का रिजल्ट आने वाला है तो आज हम आपकी परेशानी को दूर करेंगे। सबसे पहले आपको ये सोचना होगा कि इंटर पास हम हो चुके हैं और आपका बैंक बैलेंस कितना है, क्योंकि इंटर के बाद जो भी पढ़ाई होगी वो फ्री में नहीं होने वाली है। क्योंकि काफ़ी ऐसे कोर्स हैं जिसमें लाख, दो लाख, पचास हज़ार रुपये फीस जमा होती है। बिना पैसे के पढ़ाई भी नहीं होती है। ये सब दिखावा की बातें हैं कि बहुत कम पैसा जाएगा, ये है वो है, ऐसा कुछ नहीं होता है। क्योंकि इंटर के बाद कोई भी आप इंजीनियरिंग कोर्स करेंगे या डॉक्टरी कोर्स करेंगे या कोई प्रोफेशनल कोर्स करेंगे तो उसमें पैसा ज़रूर जाएगा, क्योंकि बड़े-बड़े कॉलेज हैं, बड़े-बड़े महाविद्यालय हैं, यूनिवर्सिटी हैं, काफ़ी अच्छी खासी फीस लेते हैं। तो सबसे पहले आप अपना बैंक बैलेंस ज़रूर देखें, उसी के हिसाब से आप एडमिशन लें। समझ रहे हैं ना आप मैं क्या कह रहा हूँ। मान लिया आपने बीटेक में एडमिशन तो ले लिया और स्कूल की फ़ीस देने के लिए आपके पास पैसा नहीं है, तो आप क्या करेंगे, आपको और बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो एडमिशन लेने से पहले आप अपना घर का जो बैंक बैलेंस है, आपके फादर का, मदर का, जो भी है, उसी के हिसाब से आप एडमिशन लें। नंबर दो, मान लिया आप पढ़ने में कमज़ोर हैं, ठीक है, और आपने हिंदी मीडियम से इंटर पास किया है और आपने ले लिया एमबीबीएस में एडमिशन या bums में एडमिशन या किसी अच्छे और कोर्स में एडमिशन तो ले लिया, लेकिन पढ़ने में आप बिल्कुल गधे हैं तो भी बात नहीं बनेगी। पैसा है और पढ़ने में बेकार है तो भी बात नहीं बनेगी। इसलिए आप अपने टैलेंट के ही हिसाब से एडमिशन लें।
वैसे मेरा मानना है कि डीएम बनने के लिए मैंने देखा है कि ba और bsc करके भी लोग डीएम, एसडीएम और उच्च अधिकारी बन जाते हैं। तो अगर आप गरीब हैं और आपके पास पैसा नहीं है और टैलेंट है तो आप इंटर के बाद ba भी कर सकते हैं। ba करके भी लोग डीएम बन जाते हैं, ये ध्यान रखना दोस्तों। bsc भी कर सकते हैं, ba एमए भी करें, bsc के बाद आप एमएससी भी कर सकते हैं। ये वो कोर्स हैं जो बहुत सरकारी कॉलेज मिल जाए तो बहुत ही कम फीस पे दो चार हज़ार में हो जाता है बिल्कुल फाइनल। प्राइवेट में मान लीजिए तीस हज़ार में bsc फाइनल हो जाएगी और ba बोई पंद्रह सोलह हज़ार में फाइनल हो जाएगा। तो मेरे कहने का मतलब है आप अपने टैलेंट और बैंक बैलेंस के हिसाब से ही एडमिशन लेना। बैंक बैलेंस बहुत है लेकिन टैलेंट पढ़ने में बेकार है तो भी बात नहीं बनेगी। पढ़ने में बहुत अच्छे हैं लेकिन बैंक बैलेंस नहीं है, पैसा नहीं है स्कूल की फीस जमा करने के लिए और एडमिशन ले लिए तो भी बेकार है। फिलहाल ये ध्यान रखना, अगर आपके पास बैंक बैलेंस भी है और टैलेंट भी है तो आप बीटेक भी कर सकते हैं, पॉलीटेक्निक भी कर सकते हैं और आप B A M S, B U M S भी कर सकते हैं, बी बी ए कर सकते हैं, b com भी कर सकते हैं। उसी के हिसाब से आप एडमिशन लें, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत है या परेशानी है तो इस वीडियो में मैं पूरी बात तो नहीं बता सकता, लेकिन आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप क्या करना चाहते हैं और आपके पास इंटर में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। मैं इसमें पूरी जानकारी दूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं और आपको एक अच्छी सलाह हम दे चुके हैं। आप बैंक बैलेंस और अपने टैलेंट के ही हिसाब से एडमिशन लें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। बस आज तक तो इतना ही, लेकिन कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप इंटर के बाद क्या करना चाहते हैं। हम आपकी कमेंट का रिप्लाई कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने यार दोस्तों में, और ताकि सभी तक ये जानकारी पहुंच जाए कि इंटर के बाद क्या करें क्या ना करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई धन्यवाद।